तुम minecraft खेलते हो?
हाँ।
क्या तुम्हें multiplayer खेलने में कोई दिक्कत है?
हाँ।
क्यों, तुम्हारे पास Wi-Fi नहीं है या तुम्हें minecraft साइन इन करने नहीं आता?
अरे हाँ भाई हाँ।
तो ये लो, ये वीडियो लास्ट तक देखो, सब समझ जाओगे।
ओके।
आगे बढ़ने से पहले गौर से देखें इन कमेंट्स को, रियल नहीं हुई तो अनसब्सक्राइब है। बेसिकली आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा how to play multiplayer Minecraft with friends. Obviously pocket edition एकदम Genuin Trick बताऊंगा, बल्कि ये ट्रिक नहीं, यही तरीका है multiplayer और अपने फ्रेंड्स को इनवाइट करने का। बस एक ही सेटिंग को अनेबल करना है जिससे मोस्ट ऑफ द एरर या प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखोगे तो, नहीं तो मैं ऐसी कमेंट्स के रिप्लाई नहीं देता।
ये कोई तरीका है भीख मांगने का?
अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूँ, अगर आपको नहीं पता होगी तो प्लीज़ नोट कर लो। Minecraft multiplayer खेलने के लिए हम Wi-Fi का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ अपने मोबाइल के internet ही यूज़ करेंगे। Second, Minecraft version. Minecraft version अलग-अलग होने की वजह से हम अपने फ्रेंड्स को अपने वर्ल्ड में इनवाइट नहीं करा पाते हैं। तो ये बात याद रखना, जब भी आप अपने फ्रेंड को इनवाइट करें, आपके और आपके फ्रेंड का Minecraft वर्जन सेम होना चाहिए। अगर आपको अपडेटेड Minecraft वर्जन चाहिए तो Side Cube Gaming के चैनल को विजिट करो, क्योंकि मैंने खुद Minecraft के new new versions Side Cube Gaming के हेल्प से लिया है। तो मैंने उनके चैनल का लिंक इन डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, you must check out. Third है Minecraft साइन इन। Minecraft को साइन इन कर लो, बहुत काम आएगा। अगर आपको साइन इन करना नहीं आता तो मैंने इस टॉपिक पर भी ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। बहुत ही ईजीली आप साइन इन कर लोगे। तो पहले आप साइन इन कर लो, बट इस वीडियो के बाद। चलिए शुरू करते हैं। अब जो मैं आपको अपना स्क्रीन दिखा रहा हूँ, इसमें ऑलरेडी साइन इन है और मेरा जो वर्जन है वो भी मेरे फ्रेंड का ही है। अब जो मैं करने वाला हूँ वो आपको और आपके फ्रेंड को भी करना है। यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ मेरे मोबाइल का नेट ऑन है, ना कि Wi-Fi. अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या सेटिंग करना है। तो ये देखो, ये मेरे फ्रेंड का स्क्रीन है और इसमें भी ऑलरेडी साइन इन है और वही वर्जन है जो कि मेरे पास है। तो आपको सेटिंग पे क्लिक करना है, फिर अपने प्रोफाइल पर, फिर आपको यहाँ अपना Gamer टैग दिख जाएगा जब आप साइन इन करोगे। फिर आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए आपको दिख जाएगा ऑटो अपडेट अनलॉक पैक्स, तो उधर आपको ओनली Wi-Fi और सेलुलर डेटा यूज़ करना है। फिर आपको मेन सेटिंग उसके नीचे मिलता है यूज़ सेलुलर डेटा को ऑन करना है, ओके। फिर अलो और ट्रस्टेड स्क्रीन आपका ऑन रहेगा, उसे ऑफ कर देना है, क्योंकि आपका सूट वीट जो रहेगा वो आपके फ्रेंड्स को भी दिख जाएगा और अपने फ्रेंड को भी यही करने बोलना है। फिर आपको अपने फ्रेंड्स वाले टैब में जाना है, उधर आपने साइन इन किया रहेगा तो आपको ऐड फ्रेंड का ऑप्शन मिलता है, जहां आप अपना फ्रेंड का Gamer टैग देकर उसे ऐड फ्रेंड कर सकते हो। जैसे मेरे फ्रेंड ने भी मेरा Gamer टैग अपने मोबाइल से टाइप करके और मुझे ऐड फ्रेंड कर दिया है। और मैंने भी अपने फ्रेंड को ही ऐसे ही ऐड फ्रेंड में ऐड कर दिया था और आपके और आपके फ्रेंड को भी ऐसे ही करना है। फिर ऐड फ्रेंड होने के बाद जिस भी वर्ल्ड में बुलाना हो उस वर्ल्ड को प्ले करना है। फिर वर्ल्ड ओपन होने के बाद इनवाइट करना है अपने फ्रेंड को। अब ऊपर वाली स्क्रीन मेरे फ्रेंड का है, उसको पॉज बटन पे क्लिक करना है। फिर राइट साइड में ऑप्शन दिखता है इनवाइट टू गेम का। अब जो भी फ्रेंड ऑनलाइन रहेगा उसको सेलेक्ट करके सेंड इनवाइट करना है। देखो जैसे ही सेंड इनवाइट किया वैसे ही मुझे एक नोटिफिकेशन आ गया मेरे फ्रेंड का। तो मैं फ्रेंड्स के टैब में देखूंगा कि मेरा फ्रेंड अभी ऑनलाइन है और मैं उसके वर्ल्ड में जाके खेल सकता हूँ। फिर कुछ देर वेट करने के बाद मेरे फ्रेंड के स्क्रीन पे एक नोटिफिकेशन आएगा कि मैं अब उसके वर्ल्ड में एंटर हो चुका हूँ, मतलब कि ज्वाइन हो गया हूँ। इसका मतलब हम अभी multiplayer खेल सकते हैं। अब देखो अभी मुझे कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं हुई है अपने फ्रेंड के साथ multiplayer खेलने के लिए। ओके, अगर आपको कुछ भी फेस होता है तो प्लीज़ कमेंट करो। बट अब ये मत बोलना कि लो डिवाइस और हाई डिवाइस में फ़र्क होता है, नहीं, मेरा तो एट जी बी वाला फ़ोन है बट मेरे फ्रेंड का थ्री जी बी है, फिर भी हम दोनों एक साथ multiplayer खेल पा रहे हैं। तो प्लीज़ कमेंट में एक बार बता देना कि आपने लास्ट तक वीडियो देख ली है, मतलब हैशटैग minecraft multiplayer लिख देना। I hope आप समझ गए होंगे कि अपने फ्रेंड को अपने वर्ल्ड में इनवाइट कैसे करना है। अगर आपको साइन इन करने नहीं आता तो मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, जाओ चेक कर लो। और Side Cube Gaming channel को विजिट करना मत भूलना। तो मैं मिलता हूँ एक जल्द नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.